कपिल शर्मा लंबे समय से लाइमलाइट से दूर हैं, लेकिन समय समय पर फैंस को अपनी खैर खबर देते रहते हैं। कपिल शर्मा इस बार अपनी बायोपिक को लेकर सुर्खियां बटोर रहे हैं। दरअसल कुछ दिन पहले फिल्म तेरी भाभी है पगले के डायरेक्टर विनोद तिवारी ने कपिल शर्मा की बायोपिक बनाने की इच्छा जाहिर की थी। इस फिल्म को बनाने की इंस्पिरेशन उन्हें संजू से मिली। इस फिल्म में वो कपिल शर्मा को कास्ट करना चाहते थे, लेकिन कपिल ने इंटरेस्ट नहीं दिखाया। इसके बाद उन्होंने कॉमेडियन कृष्णा अभिषेक को अप्रोच किया, लेकिन कृष्णा ने भी फिल्म में काम करने से मना कर दिया। विनोद बताते हैं, स्क्रिप्ट तैयार है और फिल्म का title Kapil Sharma the real hero भी फाइनल कर लिया है। मेरी पहली चॉइस कपिल शर्मा थे, लेकिन उन्होंने कुछ खास दिलचस्पी नहीं दिखाई। उन्होंने मुझे कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं दिया। उन्होंने कहा कि फिल्म की हीरो की तलाश जारी है और जल्द इसकी घोषणा होगी। विनोद आगे बताते हैं, कृष्णा के साथ काम करके मुझे लगा था कि वो कपिल का रोल अच्छे से निभा सकते हैं, क्योंकि उनका कॉमिक सेंस काफी अच्छा है। मैंने उनके साथ ये आइडिया शेयर किया था। पहले तो उन्होंने दिलचस्पी दिखाई थी, लेकिन अब मना कर दिया। उन्होंने मेरा ऑफर ठुकरा दिया है। हो सकता है कि वो कपिल शर्मा से पंगा नहीं लेना चाहते हों। खैर, फिर भी मैं बायोपिक तो बनाऊंगा। जिस तरह से संजू में संजय दत्त के पॉजिटिव साइड को दिखाया गया, क्या उसी तरह से कपिल शर्मा की बायोपिक में उनका पॉजिटिव साइड ही दिखाया जाएगा? इस सवाल पर विनोद ने कहा, वो बहुत साधारण आदमी हैं, मैं उनमें कुछ भी निगेटिव नहीं देख पा रहा हूँ। मैं उनके रंग से राजा बनने की कहानी दिखाना चाहता हूँ। कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करें। रोजाना ऐसी ही मजेदार और रोचक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।